कच्छा 5 के हमारा परिवेश से समिधान में जितनी चीज़े दीगे उसे हम लोग सबजने का प्रयास करते हैं और वो आपके लिए कितनी महत्तपूर है क्योंकि इस बार जो प्रस्ण बनेंगे वो आपके कच्छा एक से लेके 5 तक की बेसिक किताब उस बनेंगे जैसा इसमें यह दिया गया है कि समिधान सभा के अध्यच कौन थे तो यहां अध्यच से दो बातिया पश्ट होगी पहला जब समिधान सभा का गठन हुआ था उस समें एक औस था यह चुना गया था जिसका नाम था डाक्टर सचिनानन सिन्ना किन्तू बैठक असफल रही दो दि समिधान सभा का अस्था अध्यच चुना गया था किन्तु मुस्लिम लिखने भष्कार करने के कारण कुन दो दिन के बाद 11 इसंबर 1946 को जब दुबारा समिधान सभा की बैठा कोई उस समय देश के समिधान सभा दो अध्यच चुनेंगे वह डाक्टर राजयन प्रसाद प्रसारी को 24 जन्वरी 1950 को और 26 जन्वरी 1950 को गरतंद दिवस मनाये गया और जहां पर राष्टपती ने संभोधन किया और देश में जंडा फेराया और उस दिन से पूरे देश में समिधान लागू हो गया दूसरी बात समिधान जो लिखने का समय था वो दो वर से 11 मां 18 द वो डाक्टर भिम्राव अंबेड कर जी थे ठीक है और समिधान जो आपका लिख के तयार हुआ था वो 26 नॉंबर नई सो उन्चास को किन्तों इसे लागू किया गया लगबग सार दिन बाद 26 जन्वरी 1950 को उसके लिए भी रिजन था जो मैंने आपको बता दिन लाहौर में साधिंता दिवस की जो मांग की गई थी इसलिए उस दिन को ही पूरे देश में गरतन दिवस के रोप में मनाया जाने लगा गरतन का मतलब हो गया कि हमारे देश का अच्छा गरतन सब्द का मतलब क्या होता है गरतन इसमें सब्द भी दिया है मतलब हमारे देश का जो राष अनुगत नहीं होता ठेक उसके बाद आते हैं औरुप Warriors समिन्हां की विसेस्ता जो आपके इसमें दिया भी ढई off तो संविन्हां की विसेस्ता यह O विसेस्ता Warband in dubis Тем cycle में कुछ형 कुछ सब्कार लेख किया गया है और दो दिन के बाद दो दिन के बाद उन्हें जर समिधान सवा की बैठक हुई तो उसमें आपके पंडि जोहला नेरू ने उद्देशिका के साथ समिधान सवा को प्रारम के अपनी समिधान के जो प्रारूप था वह उद्देशिका से प्रारम किया उद्देशिका का तातप यह होता है संदर्व एक होता है प्रसंग एक दो सारांज किसे कहते हैं है जो हमारा इतना मोटा लिखित समीदहान-इव्धेस का सबसे बड़ा उसकी जो सारांस है वह क्या है आपकी उद्देश का या प्रस्तावना है इसे समिधान की आत्मा या हिर्दय कहते हैं किन्टू यदि यह पूछ देख भीमरा मेटकर ने किसे का था तब अनुश्यद 32 लेकिन जब यह नहीं कहेगा तो क्या कहेंगे प्रस्तावना या उद्देश का इसकी सुर पढ़े आप लोग पढ़े लीजेगा सों पढ़ी लेकि तो दिया गया है हम भारत के लोग मतलब कि इसका मतलब क्या होता है क्यों कि किन्यों कि दिया है इसका मतलब यह होता है कि हम भारत के लोग का मतलब भारत में जो सत्य सक्ति साली है वो जनता है हम भारत के लोग भारत को एक संपूर प्रभुत संपन यह लाइन एक दम सेम टू सेम आपके अच्छा पांच किताब में दिया संपूल प्रभुष संपन का मतलब सावरेंटी इसका मतलब क्या है सरसक्तिमान सरसक्तिमान का मतलब यह है कि भारत के उपर किसी अन्य देश का हस्तचेप नहीं होगा महां अपने देश के लिए सवतन तुरूप से नियम और कानून बना सकती जैसे यदि आपके घर में आपक सची के उपर मुख्यवंत्री अब राज में कोई राज में एकर कोई व्यक्ति कानून बनाता है को मुख्यवंत्री तो क्या सरकार स्वयम बनाए तो इसमें कोई देश चाइना अपने लिखित पर इच्छा का वजन क्यों करा रहे हैं या आप अपने यहां इस तरह के पर Time माने समपूनर प्रभतसंपन माने है भारत सवयम अपने आपने सती सकतिमान है इससे बड़ी कोई सक्तिय कोई ताकत नहीं होताइब होता है संभूण संभूर संभूर संपन का अताथ पर माने वह किसी की नियंद को सफालू करने के लिए बात दिये किन्तु स्वयम को नियम काणुन बनाना होगा इसका मिर्णे स्वयम भारत सर्कार करेगी है, हम भारत के लोग भारत को प्रभुत संपन समाजवादी यह समाजवादी का मतलब समाजवादी पाल्टी से नहीं है जिसके वह वर्तमान राष्टिय ध्यक्त मानिन अख्रेश आदोजी है इसका मतलब है समाजवादी का मतलब है इस सब्सक्राइब किया था वह काहल मार्क्स ने किया था यह आ तो समाजवादी का ताथ पर यह है कि समाज या देश में जो उच नीच की खाई, उच नीच का मतलब क्या है? जातिधर्म के साथ साथ जो अरमीर और गरीब के जो ये रेशियो है. मतलब ऐसा कोई कानून, ऐसा कोई नियम ना बना जाए. अमीर होता जाए और गरीब और गरीब होता जाए इस खाई को कम करने के लिए समाजवादी बिवस्था को एडाप्ट किया गया या सीकार किया गया वहने हमारे देश का समिधान क्या है समाजवादी अर्थ बिवस्था क्या करता है प्रमोट करता है समाजवादी का मतलब कम है भाई लग से कम है तो टक्समुक तो उससे ज़्यादा तो आपको कर देना है कहने का मतलब इससे कुछ अपवाद है कुछ-कुछ इसके पाजिट्यू कहने का मतलब देश में गरीब और गरीब नहोता जाए अमीर और अमीर नहोता जाए इसके लिए समाजवादी को प्रामरी क्या ध्यापक बनेंगे ग्यापक प्रावरी स्कूल एक समाज वादी का एक सबसे प्रमुक उदारन है अज़े प्राइवेटि स्कूल क्या है वह पूजी वादी का एक ज्यामपल यह तो कहने को मतलब उसमें चाहे गरीप कलवालाडपडने है चे अमीरकल अलका प्ढळना है सब को ड्रेस एक बराबर मिलेगा ऐसा नहीं है यह देश का कोई धर्म नहीं जैसे आपका एक पगल में बहुत खास पड़ोसी देश है जिसका नाम है नेपाल उसकी राधानी काठमांडू है जहां का मुद्र है नेपाली रूपया वह एक मात्र ऐसा देश है जो पूर्ण हिंदू राश्ट था पूर्ण हिंदू राश्ट था लेकिन अभी कुछ दिन पहले वाद समिधान लागू हो गय उसके बाद वह लोगतांत्रिक बुस्ता कर दी गई अब उसे हटा दिया गया किन्टू आज के तीन साल पहले तक वहां मात्र ऐसा देश था जो पूर्ण हिंदू राश्ट था बहुत सार ऐसे राश्ट है जो अपने धर्म के नाम पर जाने जाते हैं लेकिन भारत क्या है इसका को धर्म नहीं है को इसका मजहब नहीं है यह सभी धर्म को बराबर मानिता देता है और सबीको बराबर उप से श्विकार भी करता है ठीक है पिर आगे बढ़ते हैं, हम भारत के लोग भारत के संपोल, प्रभुत संपन समाजवादी, पट जनेरे पेच, लोग तंतरात्मक, लोग तंतरात्मक मतलब देमो कैसी, लोग तंतरात्मक मतलब अबरहम निकन की अपनों को डिफिसन याद होगी, सबसे बेस्ट पज़िवासा वही दिये थे, क्या था, मतलब जनता के लिए जनता द्वारा सासन, लोग तंतर कहलाता है, माने हमारे बीच से कोई चुनकर जाता है, और हमारे उपर ही सासन, और हम इसे चुनते हैं, माने अपने में से, अपने को चुनकर हम वहां तक भेशते हैं, और हम पर ही सासन, इसक तरह से बहतर कानून बनाएगा लेकिन होता क्या है आप सब बहतर तरीके से जानते हैं लोग किस तरह से अपना घर बसा रहे हैं दूसरे का बसा रहे हैं अपना हित देखते हैं कि जनता का हित देखते हैं वो तो बात की बात है और आगे बरते हैं तो अब अगला सब्द आता कहाता है इसका मतलब क्या है गंधराच का मतलब क्या था जो राष्टा देच Çोता है वह क्या था व्य भी आन्य सॉ graduates नहीं होता है हुआ रफ को jest अधू 20 जैं क embuts the जिसका भी चुनाओं करते हैं वह कितने वर्ष के लिए पांच वर्ष के लिए पांच वर्ष के बाद चुनकर आया तो ठीक है नहीं चुनकर आया कोई अन्य बेक्ति उस पे विराजमान होगा भारत की तिहास में कि वह राजिंद पसाद एक मत रहसे राष्ट पती रहे जो दो कारेकाल तक निर्वाचीत हुए माने पांच पांच दस वर्ष तक उनके बारे में एक बात और है वह पहली बार जो राष्ट पती बने थे 26 जनरी उन्हें 150 को ठीक उस समयव समयधान सभाध औरा बनाये गे दे किन्त उसके बाद उन्हें 52 से 57 से बासर तक थे ठीक उसक कच पांच में आपके सम्म Jewish kanum को रॉष को राश्टियु को पता है वह या घभाट पागर थेवा अ और मद्दान कर सकता है पर विद्हायक करता है जो जाता है हँरे देश के संसत में बढ़ता है हमारे लिए कानून बनाता है माने हमी द्वारा चुनकर हमी में से कोई बेखती जाता है और हमारे लिए देश में बैठ कर दिलने में बैठ कर हमारे लिए क्या बनाता है कानून का निर्मान करता है यह भी कच्छा पांस है यह फिर आगे देखते हैं अच्छ हमारे समिधान में हमारे समिधाण में प्रारम में साथ मूल अधिकार को रखा गया था किन्तो जब समिधान बना था उसमें मूल कर्तब का जिक्र नहीं था बाद में अनुछेद भाग जोडा गया भाग चारक मूल करतब फंडामेल्टर डूटी भाग चारक ये समिधान का हिस्सा नहीं है ये प्रस्त पोस्ता है जो मूल करतब है ये समिधान का हिस्सा नहीं है इसे बाद में जोडा गया जबकि मूल अदिकार मूल समिधान का हिस्स जब समिधान बना था उसी समय मूलादी का हंडामेंटल राइट Ben गये थे किन्तु जो मूल करतब थे फंडामेंट시면 डिटी वह क्या हुआ बाद में बनाया गया परारम में यह बनाया सुन सिंह समिट के स्वारिश पर यह सौवियast सर्फ रसिया से लिए गया था एक कहां से रसिया से लिए गया था और जब बना था तो प्रारम इसमें दस कर्टब थे कितने थे 10 कर्टब थे किन्टु बाद में 619-1900 2002 के बाद इसमें एक और जोड़ दिया कि प्रतेख अविवावक का ये कर्तब्य होगा कि अपने नजदी की 6-14 वस्तक के बालकों को या बालिकाओं को क्या करें अपनी नीजी या नजदी की बेद्याले में दाकला कराके उन्हें सिच्छा प्रदान कराएं दो हजार दो 86 समिदान संसोधन 2002 के दोरा समिदान 2002 के दोरा अंच्छेद 21 क 21 क में मूल अधिकार में सिच्छा के अधिकार को भी जोडा गया और वहां कहा गया कि 6-14 वस्तक के बालकों को निसुल्क सिच्छा लेने का अधिकार है मानि हमारा समिदान जो है उन्हें fundamental duty देता है किसके लिए ये 6-14 वस्तक के बालकों के लिए निसुल्क सिच्छा के लिए निसुल्क सिच्छा के लिए और आगे दे लेकिन जो कांस्ट्यूशन में जो अमेंडमेंट जोडा गया वाच शियाईसियन समिदान 2002 दोरा अंच्छेद 21 क जिसमों उसको ये पूरा दिखा दिया गया कि प्रतियक बालक का ये करता बहोगा अच्छा बाद में मूल्क नितिनिसकत में जोडा गया और शेद 45 कम है उसमें ये जोडा गया कि प्रतियक राज का ये करता बहोगा कि अपनी राजिके में 614 वस्तक के बालकों को निसुल सिच्छा दिलाएं उसके लिए वो क्या करते हैं अन्य योजनाय चलाते से मिड़े मिल द्रेस वित्रित करना जूता मोजा वित्रित करना भी ठंडी आरे स्वेटर वित्रित करना निसुल किताबे निसुल के प्लेट देना निसुल के बैग देना ये सबी क्या है जैसे सरकार ने बैग दिया तो जोरी जी अगली सरकार भी बैग दे तो ये नीतिने देशकत तो होता है तो ये क्याता उंशेत 45 का केता है माने सिछा के साथ साथ बच्छों को बिद्याले तक लाने की जिमेदारी किसकी होगी? राश सरकार होगी कैसे लाएगा? सिछा देगा, भोजन देगा बैट देगा, किताबे देगा स्कॉलर्शिप देगा एक कहने का मतलब यह राज सरकार का दाइट तो हता है उन्षे 45 कह के था कि 6-14 वस्तक के बच्चों को बिद्याले में लाके कैसे उसे रोक के रखे उसे कैसे सिच्छा दी जाए मनि सिच्छा के साथ-साथ उसे उचित पूसल की विवस्ता की गई है ताकि भारत में वह गरीबी के नाते कुप पूसल का सिकार न होने पाए इसलिए जब आप अध्यापक बनेंगे आप देखेंगे कि जो मिड़े मिल का भोजन बनता है वो मेनू चार से बनता है ताकि उसमें इसका विशेज द्यान दिया जाता है कि उसमें कितनी कैलोरी उर्जा किसे मिलेगी और एक सब्ता के अंदर बालक को कितनी कैलोरी देनी है ताकि वह कूप पूसल का सिकार वासिकता क्या है ये आप अध्यापक होने के बात विद्याले में जरूर देख लीजेगा ठीक, लेकिन आप जहां जाएएगा व्रस्ता को सुधार करकेगा क्योंकि आप से ही क्या होता है व्रस्ता को सुधार होता है ये नहीं उनके साथ आप भी ठहल देगा वेकि आप देश के एक बहतर नाग रिखा हैं और पढ़के जा रहे हैं उन सब की तरह डायट BTC पास करके नहीं जा रहे हैं आप दो-दो परिच्छाएं क्वालिफाई करके जाएंगे और हम आसा करते हैं कि आप अपना बहतर देंगे अब आगे आते हैं कि अच्छे असमिधान इब बात कि और घॉस्ता कि गई कि अब बालको और बालिकाओं कि उच्छा की इतर अलग गहतर की घुक daar हाँ कुछ अस्थान भी किया गिए उसके अपवाद है वो आपको याद भी करने हैं लेकिन इसमें बता दें कि बालकों के समकछ लाने के लिए सरकार ने एक साथ सिछा देने की बात कहीं माने सरकार का मतलब ये समिन्धहन कहता है कि जितना अधिकार जितना राइट बालकोग होता उतना बालिकाओं को भी होता इसलिए सिच्छा के मामले में बालक और बालिकाओं को समान अधिकार दिये गए हैं लेकिं किंदो कुछ अस्थानों पर बालिकाओं को विशेश प्राधान किया गया है लेकिन सिच्छा देने के मामले में बालक और बालिकाएं एक दूसरे से इतर नहीं है दोनों के लिए क्या है समान घ्रस्थाक्गी गया है ताकि वह समाजिक दिश्चिकोर से समकच्छ और बराबर है और पुर्षों के साथ भाविस में कंदा जे कंदा मिलाकर चल सकेए ऐसा स समिधान क्यों बनाया गया प्रशन दोसरा है समिधान सवा के अध्यच कौन थे यहां पर राजयन प्रसाद को ही करेंगे अब हाँ उसके बाद है हम भारती समिधान को लागू किया गया 26 जनौरी नहीं 150 को प्रतीवर 26 जनौरी को हम गरतंद दीवस के रूप में मनाते हैं यह तक अच्छा पांच का समिधान आपका पार्ट 19 हमारा समिधान ठीक इसको हमने बताने का आपको प्रयास किया अब अगले पार्ट में चलते हैं ठीक अगर आप लोग को बहतर लगा और सेयर कर दिएगा क्योंकि बहुत महत्तपूर है और प्रस्ण आपके समिधान के इहीं से आएंगे मानि 18 मिनट की वीडियो से क्या होंगे आपके सभी प्रस्ण आपके परिच्छा में पूछे जा सकते हैं ठीक किसी कोई समस्या हो तो आप लोग पो सकते हैं ठीक कोई समस्य बता नहीं है यहां से जितना मने बताया अब पार 20 में चलना है और यह वीडियो में चलेंगे तब तक के लिए जाएंगे